नमस्कार, सचिन योगा में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की मैं वीडियो बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए लेकर आया हूं जिनको diphtheria की समस्या रहती है। देखिए, diphtheria क्या है? ये एक वायरस है, एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो एक से दूसरे पर्सन को फैलती है। अगर कोई पर्सन जिसे diphtheria है और वो खांसता है या छींकता है, उससे जो bacteria है वो दूसरे पर्सन को ट्रांसफर होता रहता है। ये ट्रांसफर जो है बहुत ही फास्ट रेशो से होता है, जिससे आमने वाला या उसके कांटेक्ट में आने वाला बहुत ही जल्द बीमार पड़ जाता है। देखिए, अगर आपको या आपके किसी जानने वाले को diphtheria हो गया है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गई है, तो इसमें क्या होता है, इसमें जो गला है वो स्वेल होना शुरू हो जाता है, श्वास लेने में और छोड़ने में बहुत सारी कठिनाई आती है, गले में दर्द रहती है, सूजन के साथ दर्द रहती है और अकड़न महसूस होती है, जिसकी वजह से शरीर में बुखार आ जाता है, सिर में दर्द रहता है, बेचैनी बढ़ जाती है, भूख कम लगती है, पानी पीने में भी बहुत सारी परेशानी आती है। देखिए, अगर आपको या आपके किसी जानने वाले को diphtheria की समस्या है तो आपने क्या करना है, आप पांच तुलसी के पत्ते ले लें, इसके बीच में एक गिलोय का पत्ता और दो काली साबुत मिर्च जो काली ब्लैक कलर की होती हैं, इन तीनों को आप दो गिलास पानी में अच्छे से बॉईल कर लें। जब वो पानी एक गिलास रह जाए, हल्का गुनगुना होने पर उसे छान लें और उसको अच्छे से गार्गल करें, गरारे करें। गरारे करने के बाद उसी पानी को पी लें। गरारे करने से जो आपके जो थ्रोट इन्फेक्शन है, जो स्वेलिंग है, वो कम हो जाएगी। उसके बाद आप उसी पानी को जब पिएंगे तो वो अंदर जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसको खत्म कर देगा और बॉडी से बाहर निकाल देगा, आपके यूरिन से, आपके स्टूल से। ये बहुत ही फायदेमंद फार्मूला है। जो आज का दौर चल रहा है ये बहुत ही एक सेंसिटिव दौर है। इसमें कोरोना और बहुत सारी बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो है बहुत सारी फैल रही है। आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरी वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो इस बैक्टीरियल, जो diphtheria की बैक्टीरियल इन्फेक्शन से परेशानियों का सामना कर रहे हैं, उनको फ़ायदा मिल सके। इसके साथ आपने क्या ध्यान रखना है, आप बाहर की कोई भी चीज़ ना खाएं, किसी भी ऐसे पर्सन के कांटेक्ट में ना आए जिसको जुकाम या खांसी है, उससे थोड़ा सा दूरी बनाई रखिए। आप स्ट्रीट फूड अवॉइड करिए। जो पानी ढका हुआ नहीं है या खाना जो है वो ढका हुआ नहीं है, उसको प्लीज़ अवॉइड कीजिए। सफाई का ध्यान रखिए, अपने हाथ साफ रखिए। मेरा अभियान यही है, प्रयास यही है कि आप सब स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। नमस्कार।